पहले तो हम अपने प्रधानमंत्री को कोटि कोटि धन्यवाद देना चाहते हैं कि जो इतनी इतनी बेहतरीन जीत दिलाया उन्होंने।
बहुत बहुत अच्छी बात। हाँ हाँ
और एक प्रश्न भी मेरा उनसे है कि जो हमारे देश में जो पिछली जो चुनाव हुआ है, इसमें सबसे बड़ी मुद्दा थी जो रोजगार की मुद्दा।
हाँ हाँ
ये सबसे पहले हमारे देश में बेरोजगारों की संख्या क्यों बढ़ रही है, इस पे हमें मतलब चर्चा करना होगा।
हाँ,
और इसके लिए हमें जो अपनी एजुकेशन सिस्टम है उसको इक्वल करना है। जो बच्चा गांव में पढ़ रहा है और जो बच्चा दिल्ली में पढ़ रहा है, दोनों को एजुकेशन इक्वल मिलना चाहिए। जब तक एजुकेशन आप इक्वल नहीं देंगे तो फिर रोजगार में कैसे आप कह सकते हैं कि समानता आ सकती है। और दूसरी बात है कि हमारे यहाँ रोजगार का मतलब होता है सरकारी नौकरी, ये मतलब नहीं खत्म होनी चाहिए। आज चाइना में हमने कभी नहीं सुना कि सरकारी नौकरी के लिए लोग मार करते हैं, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा सिस्टम होना चाहिए कि 8वीं पास होने के बाद बच्चों के पास एक स्पेशल स्किल आप डेवलप कीजिए, ताकि बच्चा मतलब खुद से अपना जॉब देने वाला बने, ना कि जॉब लेने वाला बने।
क्या बात है, बहुत अच्छा। सरकार ने कुछ पिछली जो सरकार थी उसने कुछ ऐसी बात कही थी और स्किल डेवलपमेंट के प्रोग्राम में कुछ बात कही थी। निश्चित तौर से इसमें आगे बात बढ़ेगी। लेकिन मैं आज एक बात छोटी सी कहना चाहता हूँ। आज वैसे मैं नहीं बोलना चाहता, मैं सोमवार को शो जब करूँ तब मैं बात को लाना चाहता था, लेकिन क्योंकि आपने बात छेड़ दी तो मैं आगे बात बढ़ा देता हूँ। और बात दरअसल ये है कि रोजगार के मुद्दे थे, तमाम सारे मुद्दे और थे, लेकिन जात भी टूटी, धर्म भी टूटा, समाज की तमाम सारे मुद्दों पे मैं आप हो सकता ना माने, लेकिन कोई बात नहीं, लेकिन अक्रॉस the country जिस तरह से वोटिंग हुई है वो अपने आप में, और जिस तरह से बहुमत मिला है वो इस बात के लिए सबूत है कि देश किस तरह सोच रहा है। और ये हमारे जैसे टेलीविजन में काम करने वाले लोगों के लिए भी सबक है, जो तमाम बातें छोड़कर रोजगार की, अस्पताल की, सड़क की, बिजली की, पानी की, एनवायरनमेंट की, जो अभी यहाँ पे दो लोग खड़े थे उन्होंने अपनी बात कही, इन सारी मुद्दों को छोड़कर बात वो क्या करते थे, बात वो दरअसल ये करते थे कि कैसे धर्म और धर्म की बातचीत चल रही है। उनके लिए भी सबक है कि देश कहीं दूसरी तरह से सोचता है, हम कहीं दूसरी तरह से तो नहीं सोच रहे। ये हमारे लिए भी सबक है और ये सबक बहुत बड़ा सबक है जिसे सीखना चाहिए। ये उस वोटिंग से जब मैं देख रहा था तो मुझे लग रहा था इतना जब अपार समर्थन है, जन समर्थन है, तो देश तो कुछ और सोच रहा था और हम लगे हुए थे अपनी वही पिटारा बजा रहे घर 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 घर। तो हमको भी सोचना है, ये हमारे लिए भी सबक है और ये बात बहुत गहरे उतरना चाहिए, क्योंकि मुल्क अगर बदल रहा है और बदलना चाहता है, उसमें अगर ये जज्बा है तो जरूर उसके आगे आना। सर्वेश जी को मौका दूंगा पहले, क्योंकि राजनीतिक विश्लेषण है, उसके बाद मैं आपके पास आऊंगा। And then I am coming to you sir.
मैं दो बातें कहूंगा प्रतीक भाई।
हाँ,
एक तो सबसे पहले आज हृदय विदारक जो घटना हुई है और सूरत में जो बहुत ही पेन है, और हमारे अभी तक 10 बच्चे या 10 लोगों की मौत हो गई है। हम सब उसके लिए दुख और संवेदना हमारे पास है।
दुख संवेदना है
और साथ ही साथ एक सवाल भी है, चाहे जो भी सरकार है, आएगी, रही है या जो भी हो, 45 मिनट क्यों लग गया आखिर फायर ब्रिगेड को आने में, इस पे विचार करने की ज़रूरत है। वो बच्चों का क्या दोष था जो बिना लाइसेंस के यूनिवर्सिटी, वो जो इंस्टीट्यूट चल रहा था वहाँ पढ़ रहे थे या पार्टी करने गए थे। दूसरी बात रही कि जो आपने अभी कही कि धर्म और ये हम दिखाते रहें और उसका कोई मुझे तो लगता है कि कहीं ना कहीं इन सब का भी असर पड़ा है और इसको एक्सेप्ट करना होगा कि आम जनता, क्योंकि जब ओपिनियन पोल हुआ और जब एग्जिट पोल हुआ या जो रिजल्ट आए, दोनों के बीच बहुत ज़्यादा परिवर्तन था और सारे चैनलों ने तब अलग बात कही। आखिर ये 2-2.5 महीने में ऐसा क्या देश बदला, ये भी विचार का सब्जेक्ट है और हमें सोचना चाहिए।
जरूर, और ये चलेगा, महीनों का ये विश्लेषण है और ये चलता रहेगा और हम बातचीत करेंगे, जरूर करेंगे। ये सबक है कि जनता इस बार जब मैं जाता हूं, लगभग 12-14 हजार किलोमीटर मैं चला हूं, इस बार भी 12,000 14,000 किलोमीटर मैंने ट्रेवल किया। मैं जाता था, पूछता था भैया जी आप कैसे हैं, तो कहता था मैं अच्छा हूं। मैं कहता था क्या होगा, चाहे मैं बंगाल में पूछूं की होवे दादा की होवे, दादा बोलता था देखो ऊपर वाला जाने। लेकिन वो सोच जरूर रहा था कुछ ना, अंदर सोच जरूर रहा था वो। और इस बार वो उतना मुखर नहीं था, लोगों ने कहा कि अंडर करंट था या ओवर करंट था या सब क्या था, समझ में नहीं आ रहा था। जी बाबू,
सर मोदी जी को बहुत बहुत मुबारकबाद, उनकी नई नई सरकार बनी है। लेकिन आज हम सब, हमारा पूरा फ्रेंड सर्कल है, एग्जाम दे के आया है और आज हम ग्रेजुएट हो गए हैं सर।
हाँ, अरे वाह, क्या वाह।
लेकिन सर हमें आगे का पता ही नहीं, आगे हम रोजगार मिलेगा नहीं मिलेगा।
तुम ब्रेक के बाद मुझसे जरूर बात करना, और बगैर बात करे हुए नहीं जाओगे। कितने लोग आए हो तुम लोग?
हम सर चार है सर।
जी 4 5, सबको पहले बहुत बहुत ताली बजा के स्वागत है। आप तो लोग ग्रेजुएट हो गए हैं, आप लोग ग्रेजुएट हो गए हैं, तो मैं आपको शुभकामनाएं दूं। Sir I am coming to you sir, of course I am coming to you. मैं बहुत बहुत शुभकामनाएं, लेकिन क्या करना है, कैसे करना है, ये ब्रेक के बाद हम तुमसे बात करेंगे, जरूर बताएंगे। जी
सर, एक सवाल पूछना है हमें बीजेपी के प्रवक्ता से कि सन 90 से बीजेपी धारा 370 की बात कर रही है, इस बार भी उन्होंने घोषणा पत्र में लिखा था, तो क्या 2024 में भी ये लिखेंगे या हटा देंगे?
हाँ हाँ हाँ,
ये सवाल मुझे पूछना है।
370 पर आपके नेता बोलते रहे हैं। 370 को लेकर कश्मीर के भी एक बंधु है हमारे साथ बैठे हैं। 370 35A ये एक ऐसा मुद्दा है जिसको लेकर तमाम बार बार कही गई है और इस बार कुछ परिवर्तन होगा। विश्व हिंदू परिषद के और से जुड़े विचारधारा को जानने और समझने वाले प्रोफेसर संजय कुमार हमारे साथ मौजूद है। पहले आप, then you. हाँ
देखिए प्रतीक जी, सबसे पहले तो जीत की पूरे राष्ट्र को बहुत बहुत बधाई।
जी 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 जी
एक नैरेटिव में चेंज करना चाहता हूं, उस पर मेरा सख्त ऐतराज है।
जी।
पूरे देश को ये बात समझनी होगी और मीडिया को ये बात समझनी होगी, ये जीत नरेंद्र मोदी जी या अमित शाह जी की नहीं है। ये समझने बहुत भारी भूल हम लोग कर रहे हैं। विपक्ष तो कर ही रहा है, वरना हारता नहीं। ये जीत राष्ट्रवाद की है, ये जीत हिंदुओं की एकता की है। देखिए, कड़वी सच्चाई, आप फिर नाराज हो जाएंगे।
ये हिंदुस्तान की जीत है।
देखिए, एक तो आप जब कहते हैं कि भारत इस वक्त जीत के जश्न में है और भारत ने पॉलिटिकल डिस्कोर्स बदल दिया है, भारत के लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया। आपने लगता है हमारे प्रोफेसर साहब ने कैंडिडेट्स के मार्जिन को नहीं देखा है। कहीं 5 लाख, कहीं 6 लाख, कहीं 4 लाख से जीती है कैंडिडेट। सुन लीजिए, इस वक्त आप, मुझे लगता है कि जाति धर्म को अब खत्म करिए, क्योंकि पॉलिटिकल डिस्कोर्स भारत का खत्म हो गया है। एक ऐसा मसीहा भारत को मिला है जिसका नाम नरेंद्र मोदी है, जो भारत को जिस ऊंचाई पे लेके जाना चाहिए वो लेके जा रहा है। लेकिन अगर अब भी आप धर्म और जाति में पकड़ के और जकड़ के रखेंगे तो मुझे लगता है आप जो भारत की जनता ने एक विश्वास जगाया है उसके साथ विश्वासघात करेंगे। और मैं आपको बताऊं कि हमें अब शिक्षा पे, स्वास्थ्य पे, इस पे काम भी करना होगा, बात भी करना होगा और लोगों के अंदर अवेयरनेस भी फैलाना होगा।
मेरी पूरी बात हुई नहीं। आप यासिर भाई से पूछिए, संघ से जुड़े होने दावा करते हैं। व्यक्ति से बड़ा संगठन, संगठन से बड़ी विचारधारा, विचारधारा से बड़ा देश। हमारे संघ का यही उद्देश्य रहा है, यही नीति रही है। व्यक्ति पूजा संघ ने कभी नहीं की। हम आज नरेंद्र मोदी जी भारत माँ के
आज व्यक्ति पूजा ही चल रही है भाजपा में, क्यों
हाँ जी,
सबसे योग्य
बेवकूफ बना रहे हैं?
हाँ जी,
पुत्र हैं।
आज भाजपा में व्यक्ति पूजा ही चल रही है पूरे देश में। जो आपके सांसद के उम्मीदवार थे उनके लिए कहा गया कि ये चाहे चोर है चाहे डाकू, इन्हें ना देखें, मोदी जी को देखें। मोदी के नाम पर वोट मांगी गई है।
देखिए, मैं फिर कहना चाहता हूं, मोदी जी राष्ट्रवाद के प्रतीक हैं।
कौन कहता है व्यक्तित्ववाद नहीं है? बेवकूफ बनाना बंद कीजिए।
मोदी जी भारत माँ के सर्वाधिक योग्य पुत्र हैं, इसीलिए ये राष्ट्रवाद की जीत है।
राष्ट्रवाद की परिभाषा भी नहीं बता सकते आप लोग। राष्ट्रवाद की परिभाषा तो बताइए।
मोदी जी ने खुद ये बात कही है कि ये जीत भारत के 135 करोड़ लोगों की जीत है।
अरे इससे बड़ा राष्ट्रवाद कुछ हो नहीं सकता कि गरीब आदमी को रोटी मिले, युवाओं को रोजगार मिले।
देखिए, मोदी जी 10 साल प्रधानमंत्री रहे।
आप एक ही परिवार से आते हैं, आप भी जिस परिवार से जुड़े हैं।